नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? 31 दिसंबर 2022 के daily the Hindu editorial discussion में आपका स्वागत है। चार एडिटोरियल्स थे जिसमें से एक एडिटोरियल आपके लिए ऑलरेडी अपलोड हो चुका है, एलजीबीटी राइट्स से रिलेटेड, वो चैनल पे अवेलेबल है, आप उसको देख सकते हैं। उसके साथ साथ तीन एडिटोरियल्स मैं यहाँ पे आपके साथ और डिस्कस करूंगा। एक तो इंडियन फार्मास्यूटिकल सेक्टर में जो लेटेस्ट प्रॉब्लम हुई है कि भाई उज़्बेकिस्तान में 18 बच्चों की मृत्यु हो गई, इससे रिलेटेड वीडियो अभी मैंने दो घंटे पहले अपलोड की है, चैनल के लेटेस्ट वीडियो सेक्शन में जाके देखिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है। कैसे एक्सपोर्ट के समय पे वैक्सीन्स की ऑथेंटिसिटी को चेक किया जाता है, बहुत सी इन्फॉर्मेशन मैंने आपको बता रखी है, आप चेक कर लीजिए। तो इस आर्टिकल को देखूंगा। प्लस बेंजामिन नेतन्याहू के आने से ओवरऑल इसराइल किस प्रकार से एक रिप्रेसिव थियोक्रेसी में कन्वर्ट हो सकता है। थियोक्रेसी क्या है? मतलब रिलीजियस लीडर्स के द्वारा राज, और रिप्रेसिव मतलब जो किसी भी प्रकार की डेमोक्रेटिक राइट्स को नहीं मानती। इस पर्टिकुलर आर्टिकल को देखेंगे। और शशि थरूर साहब का एक आर्टिकल है कि क्यों कांग्रेस के लीडर राहुल गांधी की जो भारत जोड़ो यात्रा है ये इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में शशि थरूर साहब अपने कुछ व्यू पॉइंट दे रहे हैं, इसको देखेंगे। तो तीन आर्टिकल्स हैं इफेक्टिवली आज के एडिटोरियल में, तीनों डिटेल में आपके साथ बात करूंगा। आगे बढ़ने से पहले वीडियो पे लाइक का बटन दोस्तों, चैनल को अब तक शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया कर लीजिए, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, आपसे जुड़ने की कोशिश करता हूँ, Telegram Group ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पे आपको लेक्चर की PDF और नोटिफिकेशन दोनों मिल जाएगी। ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ लेक्चर्स को शेयर करें, ओवरऑल इन लेक्चर्स के रिकमेंडेशन को यूट्यूब के एल्गोरिदम में बढ़ाने के लिए। तो पहली चीज़ देखिए, दिसंबर 2021 और ये दिसंबर 2022, ये दोनों बहुत हद तक कॉन्ट्रास्टिंग रहे हैं इंडियन फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री के लिए। आप बोलोगे कॉन्ट्रास्टिंग मतलब एक का अलग ही इम्पैक्ट था, दूसरे का अलग ही इम्पैक्ट था। दिसंबर 2021 का जो इम्पैक्ट था इंडियन फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री के लिए वो बहुत पॉजिटिव था, क्योंकि उस समय पे Indian pharmaceutical industries corona virus के लिए फार्मेसी ऑफ द वर्ल्ड की तरह नजर आ रहा था। इनफैक्ट जो मॉनिकर है ना, जो कहा जाता है ना इंडिया को फार्मेसी ऑफ द वर्ल्ड, वो चीज़ बहुत हद तक दुनिया के सामने असर्ट हो गई थी, जो कि इंडियन मेड वैक्सीन से दुनिया भर के लोगों को कोरोना वायरस की वैक्सीन दी गई। ओके, तो दिसंबर 2021 में तो इंडिया की बड़ी पॉजिटिव इमेज बनी और ओवरऑल पूरे 2021 में और पिछले कई सालों से इंडियन फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री की बड़ी ही पॉजिटिव इमेज बन रही है इंटरनेशनल मार्केट में। लेकिन फास्ट फॉरवर्ड टू 2022, अभी से तीन महीने पहले चले जाइए और अभी दिसंबर 2022 में दो न्यूज निकल के आई हैं। गाम्बिया में छाछठ बच्चों की मौत और उज्बेकिस्तान में 18 बच्चों की मौत। और क्यों? क्योंकि भाई दो इंडियन ड्रग मैन्युफैक्चरिंग फर्म्स, एक थी मैडन फार्मास्यूटिकल्स और एक मैरियन बायोटेक करके, इन दोनों के द्वारा बनाए गए कफ सिरप को पीने से बच्चों की मौत, एक्यूट किडनी फेलियर, रीजन था डाई इथाइलिन ग्लाइकॉल या फिर कह लीजिए इथाइलिन ग्लाइकॉल। इसके रिस्पेक्ट में मैं वीडियो बना चुका हूँ, डाई इथाइलिन ग्लाइकॉल, मेरा नाम Harshit Dwivedi के साथ हमारी वीडियो मिल जाएगी। और अभी लेटेस्ट वीडियो सेक्शन में ओवरऑल ये जो उज्बेकिस्तान में उज्बेकिस्तान डेथ्स, मेरा नाम Harshit Dwivedi के साथ सर्च मारी वीडियो मिल जाएगी, लेटेस्ट सेक्शन में पड़ी हुई है।
अब जो गाम्बिया में छाछठ बच्चों की मौत हुई थी, इसको पॉइंट आउट किया था वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने, और उज़्बेकिस्तान में जो 18 बच्चों की मौत हुई है, इसको पॉइंट आउट किया है उज़्बेक हेल्थ मिनिस्ट्री ने। वैसे मैं आपको बता दूँ कि अभी क्लिनिकली ये प्रूव नहीं हो पाया है, ना ही गाम्बिया में और ना ही उज़्बेकिस्तान में, कि जो मौत है वो डायरेक्टली कफ सिरप को पीने की वजह से हुई है। बट दोनों ही केसेस में एक चीज़ पाई गई कि जो सैंपल्स थे कफ सिरप के, कफ सिरप के सैंपल में इथाइलिन ग्लाइकॉल या फिर कह लीजिए डाई इथाइलिन ग्लाइकॉल बढ़ा हुआ मिला है, स्पाइक्ड क्वांटिटी में मिला है। और इथाइलिन ग्लाइकॉल एक ऐसा इंडस्ट्रियल केमिकल है जो कफ सिरप में पाया ही नहीं जाना चाहिए। एक तो इथाइलिन ग्लाइकॉल इंडस्ट्रियल केमिकल है, वो एडिबल नहीं होता, खाने पीने लायक नहीं होता, तो वो कफ सिरप में क्या कर रहा था, इसमें ही बहुत बड़ा सवाल उठता है, और वो भी बड़ी क्वांटिटी में कफ सिरप में। अब इस कंटेक्स्ट में इंडियन गवर्नमेंट के स्टांस को यहाँ पे क्रिटिसाइज किया जा रहा है। किस प्रकार से क्रिटिसाइज किया जा रहा है, देखिए। तो पहले इंडियन गवर्नमेंट का स्टांस क्या रहा जब गाम्बिया वाला केस हुआ था? जब गाम्बिया वाला केस हुआ था तो उस समय पे जो Hyderabad based Maiden pharmaceutical limited था, इसका एक्सपोर्ट लाइसेंस रद्द कर दिया गया था। लेकिन उसके साथ साथ डब्ल्यू एच ओ के असेसमेंट के ऊपर भी सवाल उठाया था इंडियन गवर्नमेंट ने। और इंडियन गवर्नमेंट की जो ये एजेंसी है DCGI, drug controller general of India, इसने डब्ल्यू एच ओ को एक लेटर में लिख के बोला कि भाई आपके पास जो सैंपल्स है उसमें आपको डाइथाइलिन ग्लाइकॉल मिला है, और हमने जो ओवरऑल ये मेडन फार्मास्यूटिकल्स की कंपनी से सैंपल उठाए वहाँ हमें कोई इथाइलिन ग्लाइकॉल नहीं मिला। तो इसका मतलब ये है कि ओवरऑल इंडिया की reputation as a supplier of pharmaceutical goods, इसको खराब करने की कोशिश की जा रही है। तो कुल मिला के इस प्रकार का नैरेटिव दिया उस समय पे भारत सरकार ने इस गाम्बिया वाले इंसिडेंट को। लेकिन fast forward to this incident, Noida based Marion Biotech, इसमें जो Doc one max cough syrup से रिलेटेड जो डेथ्स हुई ना उज़्बेकिस्तान ने, यहाँ पे ओवरऑल फिर से जो नई कंपनी पाई गई है मैरियन बायोटेक, इसके एक्सपोर्ट लाइसेंस को कैंसिल किया गया, इसकी प्रोडक्शन फैसिलिटीज के ऊपर फ्रीज लगाया गया है। यहाँ पे डायरेक्ट डब्ल्यू एच ओ इन्वॉल्व नहीं है, उज़्बेकिस्तान की हेल्थ मिनिस्ट्री ने इस पर्टिकुलर इशू को फ्लैग किया है। तो भारत सरकार वेट एंड वॉच पोजीशन ले रही है, लेकिन इस समय पे जो आप कह लो ओवरऑल स्टेक्स है इंडियन गवर्नमेंट के लिए, इंडियन फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री के लिए, वो बहुत ज़्यादा बड़े हैं। इस कंटेक्स्ट में भारत सरकार को बहुत प्रोएक्टिवली इस इवेंट में इन्वॉल्व होकर ही इस पर्टिकुलर प्रॉब्लम का जड़ निकालना पड़ेगा। जो रेगुलेटरी प्रोसीजर्स उनको स्ट्रीमलाइन करना पड़ेगा, फार्मासिक्सिल और ये जो सी डी एस सी ओ का रेगुलेटरी प्रोसेस है इसको थोड़ा सा और स्ट्रेंथन करना पड़ेगा।
ताकि इंडिया की as the pharmacy of the world वाली जो मॉनिकर इमेज है वो यहाँ पे बनी रहे। इंडिया बहुत मुश्किल से इस पर्टिकुलर लेवल तक पहुँचा है, हम इस पर्टिकुलर इमेज को, इस टाइटल को खो नहीं सकते। फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री इंडिया की अभी भी सनराइज इंडस्ट्री है and that can not be compromised at any cost. तो इस कंटेक्स्ट में इस प्रकार के इवेंट्स को बहुत सीरियसली लेने की ज़रूरत है भारत सरकार के द्वारा, जो कि भारत सरकार ले भी रही है। तो ये एक आर्टिकल था, इसको हमने देखा। नेक्स्ट आ जाते हैं बेंजामिन नेतन्याहू से रिलेटेड एक आर्टिकल। तो भैया बेंजामिन नेतन्याहू फिर से बन गए हैं इसराइल के प्राइम मिनिस्टर छठी बार, और इस बार जो इनकी डोमेस्टिक पॉलिटिक्स होने वाली है वो बहुत ज़्यादा राइट विंग ओरिएंटेड होने वाली है। पैलेस्टीनियंस के साथ जो रिश्ते हैं वो और बहुत बुरी तरीके से बिगड़ेंगे, और इनकी जो राइट विंग पार्टी है ना, लिकुद पार्टी, इसने जिस प्रकार के पार्टीज के साथ कॉलिशन बनाए हैं ना, उसको देख के तो लिकुद पार्टी भी मॉडरेट लग रही। लिकुद पार्टी एक राइट विंग पार्टी है इसराइल की, लेकिन इस बार लिकुद पार्टी ने जिन पार्टीज के साथ कॉलिशन बनाया है, जिसमें पाँच तो अल्ट्रा ऑर्थोडॉक्स पार्टीज है, एक far right Jewish nationalist party है, इतनी ज़्यादा right wing conservative political parties के साथ कॉलिशन है बेंजामिन नेतन्याहू का कि इनकी खुद की पार्टी लिकुद पार्टी मॉडरेट नजर आ रही है। और यहाँ पे जो एजेंडा निकल के आने वाले हैं नेतन्याहू की नई राइट विंग सरकार के, वो अपने आप में बहुत, आप कह लो कॉन्ट्राडिक्टरी या फिर कह लो कॉन्ट्रोवर्शियल हो सकते हैं। इनका प्लान है कि जूइश सेटलमेंट्स जो हैं इलीगल ऑक्यूपाइड वेस्ट बैंक में, इनको और बढ़ाया जाएगा, एक्सपेंड किया जाएगा। जुडिशियल सिस्टम की ताकत कम की जाएगी, पार्लियामेंट की ताकत बढ़ाई जाएगी। तो आगे आने वाले समय में जो सरकार है इसराइल की, जब वो डिसीजंस लेगी तो उन डिसीजंस को ओवरटर्न नहीं कर सकती इसराइल की जुडिशरी। फिर अगर आप देखो तो इसराइल के अंदर इतामार बेन ग्विर करके एक फार राइट पॉलिटिशियन है, इनके जूइश टेरर लिंक्स थे, रेसिज्म इंसाइट करने के लिए 2007 में इनको कन्विक्ट किया गया था। ये सिक्योरिटी मिनिस्टर बनाए गए जिनके पास ताकत है, कंट्रोल है इसराइल की पुलिस फोर्स का। फिर बेज़लेल स्मोट्रिच करके एक लीडर है ultra nationalist religious Zionism party के, ये फाइनेंस मिनिस्टर बन गए हैं। और फाइनेंस मिनिस्टर बनते ही इन्होंने और फंड्स की डिमांड की है जूइश सेटलमेंट्स को, इलीगल जूइश सेटलमेंट्स को एक्सपेंड करने के लिए। तो अपने आप में इस बार जो कॉलिशन बना है और इसके जो रिप्रेजेंटेटिव मिनिस्टर्स बन के सामने आ रहे हैं वो बहुत ही एक्सट्रीम राइट विंग एजेंडा रखते हैं। और इतना एक्सट्रीम राइट विंग एजेंडा आगे आने वाले समय में इसराइल को एक रिप्रेसिव थियोक्रेसी में बदल सकता है। ओके, अगर आप देखो तो इसराइल का मोस्ट राइट विंग कोalition इस समय पे बनता हुआ नजर आ रहा है। और ऑब्वियस सी बात है, नेचुरली इनकी जो पॉलिटिक्स होगी वो भी अल्ट्रा ऑर्थोडॉक्स होगी, बहुत ही ज़्यादा राइट विंग होगी, कंजर्वेटिव एजेंडा को फॉलो करेगी। तो पैलेस्टीनियंस के साथ जो भी पीस एग्रीमेंट साइन हुए हैं, ऑब्वियस सी बात है इनसे रिनीज कर लिया जाएगा। जो ऑक्यूपेशन है, इलीगल जूइश सेटलमेंट्स का एक्सपेंशन है, वो यहाँ पे ओवरऑल बढ़ाया जाएगा।
और कहीं ना कहीं डेमोक्रेसी इफेक्ट होगी। ओवरऑल जब बेंजामिन नेतन्याहू के ऊपर इल्ज़ाम लगाया गया कि आपके इस प्रकार के स्टेप से डेमोक्रेसी को नुकसान पहुंचेगा, तो बेंजामिन नेतन्याहू ने इस पर्टिकुलर एग्जाम को सेट असाइड कर दिया कि नहीं नहीं भाई ऐसा कुछ नहीं होने वाला है, बट एक्चुअली में ऐसा होने वाला है, ये यहाँ पे बताया जा रहा है। ओके, कोalition के एजेंडा को यहाँ पे इम्प्लीमेंट करने की बात की जा रही है। और सबसे खास बात यहाँ पे ये है कि ये जो पर्टिकुलर रूलिंग कोalition है, इसका ये कहना है कि जो जूइश लोग हैं, जो पूरा एंटायर लैंड है इसराइल का, इसके ऊपर एक्सक्लूसिव और इनडिस्प्यूटेबल राइट है जूइश पीपल का। तो जो हिस्टोरिकली पैलेस्टीनियन अरब्स यहाँ पे रहते हैं, उनके राइट को ये मान ही नहीं रहे हैं। और सबसे खास बात यह है, कुछ ऐसे रिफॉर्म्स पास कराए जा रहे हैं नेसेट, जो कि इसराइल की पार्लियामेंट है। देखिए 120 मेंबर की पार्लियामेंट में चौंसठ एमपीज का सपोर्ट है इस समय की राइट विंग सरकार के पास, और अगर वो नियम कानून पास करा लेते हैं तो जो सुप्रीम कोर्ट है आपकी इसराइल की, जो जुडिशरी है इसराइल की, उसकी पावर कम हो जाएगी, यहाँ पे पार्लियामेंट की पावर ज़्यादा होगी। तो इस कंटेक्स्ट में अगर आप देखोगे तो Shas, United Torah Judaism, religious Zionism, इस प्रकार के ग्रुप्स इस समय पे इसराइल की पॉलिटी को डोमिनेट करेंगे और ये right wing hard line groups हैं। इसराइल एक ऐसा देश है जहाँ पे इनकी 20% आबादी माइनॉरिटी है। तो 20% माइनॉरिटी आबादी वाले देश में इतना ज़्यादा कंक्रीट और आप कह लो हार्ड लाइन कंजर्वेटिव एजेंडा अगर इम्प्लीमेंट कराया जाएगा तो कहीं ना कहीं ये बैकफायर कर सकता है। एक प्रकार से Israel elected Jewish theocracy, theocracy मतलब आप कह लो लीडरशिप बाय रिलीजियस लीडर्स, उसमें कहीं ना कहीं गिरता जा रहा है। जैसे ईरान एक थियोक्रेसी है, मुल्ला राज करते हैं वहाँ पे, तालिबान एक थियोक्रेसी है, उस प्रकार से इसराइल भी एक थियोक्रेसी बनने के कगार पे पहुंच रहा है। और जाते हैं आपके अपने आखिरी आर्टिकल पे, शशि थरूर साहब का लिखा हुआ ये आर्टिकल है। अब ये क्या बता रहे हैं, ईयर 2022 को शशि थरूर साहब ने व्लादिमीर लेनिन के एक कोट से कंपेयर किया है। व्लादिमीर लेनिन का कोट क्या बोलता है? There are decades where nothing happens and there are weeks where decades happen. मतलब कभी-कभी दसों साल बीत जाते हैं, डेकेड्स बीत जाते हैं, 20, 30, 40, 50, 60, 70 साल बीत जाते हैं, कुछ नहीं होता है। लेकिन कभी-कभी कुछ हफ्तों में ही डेकेड्स जितना काम हो जाता है। और ये जो पिछले एक दो साल रहे ना, इस बात को पोर्ट्रे करते हैं। 2022 में कहीं ना कहीं कोविड नाइन्टीन का इफेक्ट कम होता नजर आया। बहुत हद तक वैक्सीनेशन हो चुका था, बिजनेस, गवर्नमेंट, सरकारों ने वैक्सीनेशन की पॉलिसी बनाई थी, बहुत तेजी से इंडिया जैसी कंट्रीज ने वैक्सीन बनाई, चाइना ने भी वैक्सीन बनाई, साइनोवैक दुनिया भर में एक्सपोर्ट की, रशिया ने भी बनाई। हमने कोविड नाइन्टीन से अपनी लड़ाई की, तो एक सिग्निफिकेंट अकॉम्प्लिशमेंट था ह्यूमन स्पिरिट का कि जैसे तैसे करके कोरोना से जीत रहे थे। लेकिन उसके बाद आ गया रशिया यूक्रेन वॉर।
और रशिया यूक्रेन वॉर ने फिर से पूरी दुनिया को इंस्टेबिलिटी में फेंक दिया। एक ग्लोबल वॉर था ये। इस वॉर के साथ इकोनॉमिक सैंक्शंस आए, वेस्टर्न कंट्रीज ने रशिया के ऊपर सैंक्शंस लगाए, ट्रेड डिपेंडेंसीज को वेपनाइज किया गया, यहाँ पे एक इन्फ्लेशन आ गया, गैस शॉर्टेज पड़ने लगी उन जगहों पे जहाँ पे सर्दियों में गर्मी की ज़रूरत पड़ती है, रिसेशन आ गया, मिलियंस की लाइफ यहाँ पे मिजरेबल हो गई। तो कहीं ना कहीं ओवरऑल ये कुछ हफ्ते थे। देखिए फरवरी में वॉर शुरू हुआ और फरवरी के बाद से लाखों करोड़ों लोगों की ज़िंदगियों को इम्पैक्ट कर गया। इसने केवल रशिया और यूक्रेन के अंदर लोगों की ज़िंदगियां इम्पैक्ट नहीं की, पूरी दुनिया में की हैं, क्योंकि इन्फ्लेशन रिसेशन कहीं ना कहीं यूक्रेन रशिया वॉर की वजह से निकल रहा है। अब देखिए इस वॉर के साथ कुछ और चीज़ें भी हुई हैं, जैसे कि अमेरिका और यूरोप की इनोवेटिव कंज्यूमर टेक्नोलॉजीज के रिस्पेक्ट में प्रोडक्ट बनाए जाते हैं ताइवान, कोरिया और जापान में, और कंज्यूम किए जाते हैं चाइना, ब्राज़ील और इंडिया में। अब कहीं ना कहीं ये सामंजस्य टूटता नजर आ रहा था। अमेरिका ट्रेड रिस्ट्रिक्शंस लगा रहा है, अमेरिका अपने एलाइज के साथ ट्रेड रिलेशनशिप्स को डेवलप कर रहा है, डोमेस्टिक प्रोडक्शन को बढ़ा रहा है, लार्ज फाइनेंशियल असिस्टेंस केवल अपने ट्रस्टेड एलाइज को दे रहा है और ओवरऑल चाइना जैसी कंट्रीज से वापस खींच रहा है। एक प्रकार का इकोनॉमिक नेशनलिज्म यहाँ पे शुरू हो गया। पहले ओवरऑल जो ट्रेड था ना वो ट्रूली ग्लोबल था, दुनिया की कोई भी चीज़ कहीं भी बन रही हो इससे फ़र्क नहीं पड़ता था। लेकिन अब यूएस जैसी कंट्रीज़ को इस बात से फ़र्क पड़ना लगा है कि वो जो कंज्यूम कर रहे हैं या फिर उनके अलाइज जो कंज्यूम कर रहे हैं वो कहाँ बना हुआ है, और खासकर यूएस इस बात की कोशिश कर रहा है कि वो चीज़ चाइना में ना बनी हुई हो। तो इस कंटेक्स्ट में दुनिया भर में तो केओस है, बट इंडिया के पास एक अपॉर्चुनिटी है कि इंडिया अपने एक्सपोर्ट्स को ग्रो कर सकता है, इंडिया दुनिया भर की सप्लाई चेन्स को अपने पास खींच सकता है। अगर आप देखो तो पिछले चार डिकेड्स में इंडिया का एक्सपोर्ट सेक्टर तेजी से ग्रो हुआ है, एक एक्सप्लोसिव ग्रोथ रेट आई है जिसके चलते मिलियंस ऑफ जॉब बनी है। जब हमने एक्सपोर्ट किया तो उस एक्सपोर्ट प्रोडक्ट्स को बनाने के लिए लोगों को नौकरियां मिली, उसको एक्सपोर्ट करके हमने फॉरेन रिजर्व्स को इंडिया के अंदर लेके आए, हमारी डोमेस्टिक प्रोडक्शन कैपेसिटी बढ़ी, हमारी कंजम्पशन कैपेसिटी बढ़ी। आज की डेट में दुनिया के ट्रेड ऑर्डर में इंडिया कहीं ना कहीं स्टैंड करता है, ठीक है ना। फिर इस प्रोफाउंड चेंजेस की दुनिया में चाइना का मिलिट्री एग्रेशन आया इंडिया के अगेंस्ट। चाइना की मिलिट्री थ्रेट पहली बार बिल्कुल क्लियर टर्म्स में इंडिया को नजर आई, और इंडिया के ऊपर चाइना ने जो एग्रेशन किया उसमें कहीं ना कहीं चाइना की इकोनॉमिक प्रोग्रेस छुपी हुई थी। कहीं ना कहीं चाइना इस बात को जानता था कि हम इंडिया के ऊपर एग्रेशन करेंगे, इंडिया पूरी तरीके से हमें जवाब नहीं दे पाएगा। रीजन बीइंग इंडिया बहुत हद तक इकोनॉमिकली चाइना पे डिपेंडेंट है। पैसे भले हम नहीं लेते हैं चाइना से, लेकिन चाइना से हम बहुत ज़्यादा स्ट्रेटजिक इनपुट्स को इम्पोर्ट करते हैं और वो अभी हम कहीं और से इम्पोर्ट नहीं कर सकते। तो जो चाइना थ्रेट है इंडिया के लिए वो बस एक बॉर्डर डिस्प्यूट नहीं है, एक आइसोलेटेड बायलैटरल कॉन्फ्लिक्ट नहीं है, ये अपने आप में ग्लोबल फोर्स में अपने आप को स्ट्रेटेजिकली न्यूट्रलाइज करने वाली बात है, इंडिपेंडेंट करने की बात है, अपने आप को ट्रूली सोवरेन करने की बात है।
तो ये सब बातें बताई जा रही हैं। अब इन सब चैलेंजेस के बीच में शशि थरूर साहब इस बात पे लेके आ रहे हैं कि हम चाहते हैं कि इंडिया एक ऐसा देश हो जहाँ की फैक्ट्रीज मिलियंस की तादाद में लोगों को एम्प्लॉय करें, करोड़ों की तादाद में हम billions of dollars of goods को पैदा करें अपने डोमेस्टिक मार्केट के लिए भी, एक्सपोर्ट मार्केट के लिए भी। इंटरनेशनल ट्रेड कॉम्पिटिटिवनेस में हम चाइना को पीछे छपाड़ दें, ये कम से कम उनको टक्कर दें। और ये हम तब कर सकते हैं, इंडिया की इकोनॉमिक पावर तब बन सकता है जब ओवरऑल सोशल हार्मोनी एग्जिस्ट करे इंडिया के अंदर। इंडिया के अंदर के लोग आइडेंटिटी, कास्ट, क्लास, धर्म के आधार पर एक दूसरे से ना लड़ें, और कहीं ना कहीं आज की डेट में ये होता नजर आ रहा है। इसलिए राहुल गांधी की भारत, राहुल गांधी जी की भारत जोड़ो यात्रा के ऊपर बहुत फोकस कर रहे हैं थरूर साहब। थरूर साहब बोल रहे हैं कि आज की डेट में इंडिया में कम्युनल इंसिडेंट्स बढ़ने के चांस है, क्लास और कास्ट के आधार पर सेग्रीगेशन होता है। तो ये जो भारत जोड़ो यात्रा है ये देश के लोगों को एक अपॉर्चुनिटी देती है कि वो देश के सोशल फैब्रिक की तरफ अपना ध्यान लेके आ सके। इस बढ़ती जियोपॉलिटिकल और इकोनॉमिक चैलेंजेस की दुनिया में इस देश का एकजुट होकर खड़ा होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। पीस और प्रॉस्पेरिटी के रैशनल परस्यूट्स को पाने के लिए हमारे लीडर्स को एकजुट होकर काम करना है और कहीं ना कहीं लोगों को तो एक दूसरे के साथ खड़े ही रहना है। कम्युनल हार्मोनी के लिए हमारे देश में कोई भी जगह नहीं है, क्योंकि हमारे जो पास के देश हैं वो चाहते हैं कि इंडिया कमज़ोर पड़े। तो एक सोशली डिस्टर्ब्ड माहौल, एक रिलीजियसली रेडिकलाइज्ड माहौल इंडिया के लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। तो ये सब बातें ओवरऑल यहाँ पे बताई जा रही है और इसके बेसिस पे ओवरऑल राहुल गांधी जी की ये जो भारत जोड़ो यात्रा है इसकी इंपॉर्टेंस को ये बताया जा रहा है। तो ये सब कुछ चीज़ें हैं, मैंने एक पार्ट डिस्कस कर लिया आपसे। तो एडिटोरियल यहाँ पे दोस्तों ख़त्म होता है। ज़्यादा कुछ था नहीं, जो सबसे इंपॉर्टेंट आर्टिकल था आज का आपका एल जी बी टी राइट से रिलेटेड, वो मैंने अलग से कवर किया है, वो वीडियो सेक्शन में आपको मिल जाएगा, देख लीजिएगा। So thank you for watching friends. Video को लाइक और शेयर कर दीजिएगा, इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लीजिएगा, टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिएगा। Have a great day.